आईपिल 2020 का काउंटडाउन शुरू हो गया है लेकिन अभी तक पूरा शेडियूल सामने नहीं आया है टीमें भी UAE पहुँच चुकी हैं और होटेल में कॉरिंटाइन हो रही है राजिस्थान और पंजाब की टीम के टेस्ट पूरे हो चुके हैं जो निगेटिव आये हैं जिसके बाद उन्होंने अपनी प्राक्टिस शुरू कर दी है हाला कि आईपिल का शेडियूल कैसा होगा इस पर कई सवाल सामने आ रहे हैं बताया जा रहा है कि भीशन गर्मी के कारण आईपिल के मैच का वगध बदल सकता है बता दे कि यूए में जिस तरह से अभी भीशन गर्मी पर रही है उसका भी असर प्लेयर्स पर काफी पड़ेगा खिलाडियों के लिए आईपिल के दौरान ये सबसे बड़ी चुनौती रहने वाली है ऐसे में जो दिन के मुकाबले होंगे उन्हें शायद कम करने पर प्लान किया जा रहा है आईपिल के मैच शारजा, अबुधाबी और दुबई में होने वाले हैं हलांकि अबुधाबी में पिछले कुछ दिनों से लगातार कोरोना की केसे सामने आ रहे हैं अबुधाबी का तापमान भी इस वक्त काफी तेज है, जबकि कोरोना वाइरस गर्म मौसम में तेजी से फैलता है इस वक्त UAE का तापमान 36 डिग्री है, सितंबर के महीने में UAE का मौसम 33 डिग्री होगा और उससे ज़ादा भी जा सकता है, जबकि अबुधाबी में 49 डिग्री के पार तापमान पहुँच जाएगा ऐसे में BCCI की कोशिश है कि अबुधाबी में कम से कम मैच कराया जाए और दिन का मैच तो अबुधाबी में नहीं कराया जाए अबुधाबी में जो भी मैच होंगे, वो देशाम होंगे, जो शाम करीब 7.30 बजे के बाद शुरू होंगे इसके चलते अभी तक BCCI की ओर से शेड्यूल को अंतिम रूप नहीं दिया गया है शार्जा में अगले महीने तापमान 40 के पार जा सकता है, जबकि दुबई में 49 तक रहने की संभावनाए है रेकिस्तान होने के कारण यहां गर्म हवा हमेशा चलती है ऐसे में मैच के दौरान गर्मी में खिलाडियों को काफी तकलीफ हो सकती है देखा जाए तो दिन में IPL के मुकाबले पूरे UAE में होना काफी मुश्किल नजर आ रहा है इससे पहले RCB के गेंदबाज डेल स्टेन बोल चुके हैं कि UAE में गर्मी काफी होगी जिससे खेलना थोड़ा मुश्किल हो सकता है आपको बता दें कि IPL शुरू होने में अब गिंती के दिन बचे हैं लेकिन अभी तक IPL का पूरा शेडियूल BCCI की ओर से जारी नहीं किया गया है टीमे, खिलाडी, फ्रेंचाइजी और यहां तक की क्रिकेट फैंस भी इस वक्त का बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं कि कब IPL का शेडियूल आए देखना होगा किस गर्मी की मार में दुनिया की सबसे बड़ी क्रिकेट लीग के मुकाबले कैसे होते हैं